कि ये राणी मक्षी यह जो राप बता दे बहूं क्या काम रहता है इसका राणी करती वच्चे तयार करती यह राणी करेगी कित्ती एक दिन में कम से कम एक दिन नहीं होती है अगर दोसरी तियार हो गए इसमें तो यह अपनी आप उड़ जाएगी अच्छा निकल जाएगी आज मैं यहां कुर्थरे में बाग में हूँ और यहां पर यह मदमक्खी एक्साइट लगी हुई है मेरे साथ मैं भाया प्रेम सिंग जी होंगे और मदमक्खी पालन आप कैसे कर सकते हो क्या सावदानी रखनी चाहिए किस तरह सुरुवात करनी चाहिए इन सब चीजों पर हम भाया जी से बात करेंगे कि जो भी अगर कोई मदमक्खी पालन करना चाहता है तो कैसे कर सकता है कि मदमक्खी पालन एक ऐसा व्यवशाई है यहां पर आप खेती किसाने के साथ साथ इसको कर सकते हो और आमंदनी की बात करें तो अर्णिंग भी ठीक ठा हैं क्योंकि उन्हें जो सहद का रेट है इस वर्स पिछली बर्स के पेक्षा काफी कम मिल रहा है और सही नहीं मिल पा रहा है तो इन सब चीजों पर हम बात करेंगे भाईया प्रेम सिंग्जी से अब जो मदमक्षी पालन है करीब कितने समय से कर रहे हों करीब करीब होंगे द सब्सक्राइब करें तो कम से कम से कम से कम सो बक्स तो होनी चाहिए कम से कम से कम शुरूबात में अब 40-50 बक्स लेके करोगे तो कुई अब बोक्स ले लो आप मदमक्षी खरीद हो गए कम से कम साथार आर्सों रॉपे के कम आता साड़े आर्स व्पे का बॉक्स आता है इस ताहम, और और रहे ancॉल यह जो रहते हैं यह सारे के सारे आपको दस बॉक्स की यह जो इसकी बात करें तो वह चार्व रुपयेगा टाइए चार रुपया पड़े तो यह किसी कारी चार लाखे मांट होना चाहिए किसी को शुरृत करने हैं है कि यह दंदर डालो और यह जश्टा काम खर्चा से अंदर मेरेक फिर एक अ सब Spring come तो प्रशेन चाहिए नहीं चाहिए और भी खर्चें बहुत मैं इस प्रीके है activated लेवर भी खर्चा है और बहुत सारी खर्चे है जैसे आपने दवाई दूरी की बात की महा दवाई लगती हैं किसी रहती है इसमें रोग आते हैं जासे में सबसे ज़्यादाने यह यह अब हुआति है सब्सक्राइब पोलन नहीं मिलता और पूरा सह्एद पोलन सारह कुछ मिलता तो पूरा सब्सक्राइब बीमारी बहुत कम आती यह छाधर कौन से सब्सक्राइब तो इनके लिए पिर आता है एक इसको लगाती है यह रहती है अब जैसे आप नहीं होता तो इसलिए इसका जीवन यापन करने के लिए चीनी खिलानी पड़ती है उसको खिलाने का तरीका रहता है पानी में गोल बनाते हैं देते हैं अब लगेगी आज एक दिन में लगेगी आज मगर वो खतम हो गई अच्छा आपने इसमें माइग्रेशन का खर्चा भी बताया जैसे यहां से अब यहां से आई यह नकलू से खर्चा आने कम से कम 25 रुपे का भाड़ा है लखना उसे अगरा तक का अब इसमें चीनी का खर्चा है अब यह चार सो बक्से रखें तो इसमें चार सो बक्सों चार कट्टीं लगती है चार कट्टीं का मतलग होगा 8000 रुपे की लगते हर आठ दिन के अंदर महीने में चार दिनागती है तो तो आप 32 रुपे का महीन पड़ता है 32 रुपे का तो यह खडचे खडचा फड़ खड़चा हो ले खड़ करशा चलता लग एक बॉक्स से सेजर्ण टाइम में कम से कम एक बार में पांच किलो सेड़ेता है it's it does कि seven कछए टैम तक रहता हैиком शेजान कंग using 8 मेहने का साथ मह attempt अब यहां से ओप आजाता है तो यह आपका सीजन करीब गरी यह रहेगा नौमबर तक रहता है नौमबर तक पचीस नौमबर तक इसका जो कोछी चलती है तो उस टाइम खुछ आता है तो जैसे बीच में लोग माइगरेशन करते हैं जैसे इदर बढ़ने लगती है जैसे बाजरे के टाइम पर मक्ही माइगरेशन करते हैं तो बाजरे के टाइम पर मक्ही बढ़ती है उसमें सबसे ज्यादा बाजरे के जो पुलन होता है उससे सबसे ज्यादा प्रोवर्स करती है मक्ही उससे डवलप करती है जैसे आपका वक्से सो हैं जैसे सो हैं तो उसके करते हैं और इतना बढ़िया आता है तो इससे मखी ग्रोथ करती है तो डवल हो जाता है करते हो उसका डिवीजन करते हैं तो डिवीजन से मखी बढ़ जाती है तो तीन-चार महिने में करीब लगा लो तुम सो बक्सों में करीब गरीब चार पांच रांड निकलते हैं लगा लो परीब बीस वाल्टी का यह जाएक राउंड का अगर सेजन बढ़िया चलता है तब इस साल तो सीजन ब्रकुल ओफ रहा है ब्रकुल शर्सों का भी डाउन रहा है मगर बढ़िया सीजन लगता है तो सो वाल्टी आराम से देती निकल रेट क्या मिल जाता है तो पिछली साल था अब इस साल तो ब्रकुल डाउन है इस साल तो कोई सहथ उठाने वाला ही पैदा नहीं है जैसे मांदी जी अगर कोई व्यक्ति नए पहली बास रुवात करता ह तो करीब चार जार रुपए थे और आट मेंने की बात करें तो सोलो आज रुपए बॉक्स से कितना हो गया सोले जार कोई नहीं Sorry आरे तो नहींग और उसका टोटल खरचा है अब कि कि अब तुद्धा बच सके या तो वह प्रॉफिट कमा सकता है अगर यही रहेंगी तो कोई प्रॉफिट नहीं गाटेगा जैसे पिछली साल रहा था तो जो तीन-चार महीने का ठीक-ठाक सीजन है उसमें वह कितना पैसा कमा सकता है जिससे कि लागत पांच लाग साथ यार की निकल जाए उसे प्रॉफिट प्रॉफिट हो जाएगा अगर तो करी करी लगता है तो कम से कम नहीं तो जो सवावाल्टी निकलती निकाल कि दीगी अगर सीजन बढ़िया लगता है तो जो आप इस इस रेट में तो कुछ नि बज़ता बेकिपर को समाप्त हो गया पर इस साल तो मैं यह जानना चाह रहा सब्सक्राइब तो साल वर में कितना कमा लेगा साधे पांच लॉप्स लाक रुपे लगाने के लिए कम सब्सक्राइब को दो लाग रोपए का तो मुनाफ़ा होई जाएगा मन लगा मतलब साल वर में सहत बेजके वह साथ आठ लाग रोपै तक की इंकफ कर सकता है साधे-पाँच लाग रोपै उसकी जो लाग नियुक्य गर्बाइब कि पहली साल दूरी साल से मुनाफ़ा बढ़ जाहेगा पहली सब्सक्राइब करते हैं तो एक से लाग रोपए तक कमा सकते हो